BJP के राज्यसभा सांसद Subramanian Swamy अक्सर ही अपनी सरकार को घेरते नजर आते हैं और बीते कुछ दिनों से सरकार की नीतियों के खिलाफ भी बयान दे रहे हैं। Swamy कभी अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भारत की नीतियों पर Modi Sarkar को आड़े हाथों लेते हैं तो कभी मोदी की शिक्षा नीति पर सवाल उठाते हैं। इसी कड़ी में एक बार Subramanian Swamy ने फिर Modi Sarkar को आड़े हाथों लिया है और Air India के लिए लगाई जा रही बोली को फर्जी बताया। आखिर और क्या कहा है Swamy ने, जानने के लिए देखिए ये रिपोर्ट।
BJP के राज्यसभा सांसद Modi Sarkar को घेरने का कोई भी मौका नहीं छोड़ते हैं और इसी के चलते वो अक्सर सुर्खियों में बने रहते हैं। आज एक बार फिर Air India की नीलामी पर सांसद ने Modi Sarkar को कटघरे में खड़ा कर दिया है। सांसद ने ट्वीट कर Modi Sarkar पर सवाल उठाए हैं। उन्होंने कहा है कि Air India के लिए प्रस्तावित बोली में धांधली हुई है। स्पाइस जेट अब शुरू से ही बोली लगाने के लिए अयोग्य है, क्योंकि उसने अपने कर्मचारियों सहित भुगतान में चूक की है। रतन टाटा को स्पाइस जेट का अधिग्रहण करने दें और दिखाएं कि वह इसे बदल सकता है। उन्होंने एयर एशिया की धज्जियां उड़ा दी हैं। प्रस्तावित बोली फर्जी है। आपको बता दें कि Air India पर तकरीबन साठ हजार करोड़ का कर्ज है और इस, इस कर्ज को कम करने के लिए सरकार ने ऋण विशेष इकाई एसपीवी का गठन भी किया है, जिसके बाद खरीदार को तकरीबन तेईस हजार दो सौ छियासी करोड़ रुपए चुकाने होंगे। इसके साथ ही सरकार ने कुछ और शर्तों में भी ढील दी है ताकि इस बार उन्हें खरीदार मिल सके। साल 2018 में कंपनी ने वित्तीय दबाव के चलते अपनी छिहत्तर फीसदी हिस्सेदारी बेचने का प्रस्ताव रखा था, लेकिन उस वक्त किसी भी खरीदार की तरफ से दिलचस्पी नहीं दिखाई गई थी। अब इसे पूरी तरह से बेचने की प्रक्रिया शुरू हो गई है और कर्ज में डूबी सरकारी एयरलाइन कंपनी Air India की बिक्री की प्रक्रिया अपने आखिरी दौर में चल रही है। सरकारी एयरलाइन को खरीदने की रेस में देश की कई दिग्गज कंपनियां शामिल हैं, लेकिन इसके प्रमुख दावेदार अब टाटा सन्स को माना जा रहा है। दावा किया जा रहा है अगर सब कुछ सही रहा तो टाटा ग्रुप का इस तीसरी बड़ी एयरलाइन कंपनी पर कब्जा हो जाएगा। अभी तक टाटा की एयर एशिया और विस्तारा में हिस्सेदारी है। db live ki report.